हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका सेशन में। गाइज ये वाला जो हम लेक्चर ले रहे हैं ये हमारा एक कंक्लूसिव सेशन होगा। अभी तक हम लोगों ने अकाउंटिंग प्रिंसिपल 12 खत्म कर लिए, तो ये हमारा कंक्लूसिव सेशन होगा जिसमें हम बचे हुए अकाउंटिंग प्रिंसिपल आप रैप अप कर देंगे, ठीक है। तो मैं आज जो पहला प्रिंसिपल लेने वाला हूं, जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि नाम क्या है, गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल। क्या बोला? गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल। क्या कहता है? ये कहता है business will be business will continue for unforeseeable future, मतलब बिजनेस चलता रहेगा। अब देखो ध्यान से, that is no intention to close down the business. अब ध्यान से देखना मैं क्या कह रहा हूं। ये जो मेरा गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल है ना, ये गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल ये बताता है कि हमारा बिजनेस को बंद करने का कोई भी इंटेंशन नहीं है। मतलब हम हमारे बिजनेस को अनफोर्सेबल, मतलब जहां तक दिखता नहीं वहां तक हम हमारे बिजनेस को क्या करेंगे, कैरी करेंगे। आ रहा समझ? मतलब हमारा एक परसेंट भी इंटेंशन नहीं है कि हम बिजनेस बंद करें। सर ये प्रिंसिपल का एग्जाम्पल और इसका इंप्लीकेशन क्या है, why it is important. अब ध्यान से सुनना, why it is important, why it is important. अब ध्यान से देखना बेटा, why it is important, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? मैंने कहा मेरे प्यारे बच्चों ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, तुम्हें याद होगा मैंने एक्सपेंडिचर का क्लासिफिकेशन पढ़ाया था आप लोगों को, मैंने आपको एक्सपेंडिचर का क्लासिफिकेशन पढ़ाया था मेरे प्यारे बच्चों। मैंने आपको उस क्लासिफिकेशन में बिल्कुल क्लियरली एक चीज बताई थी। मैंने कहा था जो करंट ईयर में बेनिफिट देगा वो मेरा एक्सपेंसेस हैं, और जो मुझे फ्यूचर में बेनिफिट देंगे वो मेरे एसेट्स हैं। याद आ रहा है? मुझे एक बात बताओ, अगर कोई कंपनी ये कहती है कि वो तो अगले साल बंद होने वाली है, क्या बोलती है वो कंपनी? वो कंपनी कहती है भैया हम तो अगले साल व्यापार या बिजनेस बंद कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों मुझे बताओ ना, क्या फिर ये सारे प्रिंसिपल एक्सपेंडिचर एक्सपेंडिचर वाली स्टोरियां चलेंगी, काम आएंगी?
बिल्कुल नहीं आएंगी यार। अरे भैया जब बिजनेस बंद करने का आपका इरादा है तो आप कैसे कह सकते हो कि आपको आपको फ्यूचर में क्या मिलेंगे, कोई बेनिफिट मिलेंगे? सो गाइज ये प्रिंसिपल बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यह बताता है कि हमारा जो ओनर है या हमारे खुद के जो इंटेंशन है वो बिल्कुल भी ऐसे नहीं है कि हम बिजनेस को क्या करें, बंद करें। मतलब हम बिजनेस को कैरी करने के इंटेंशन के साथ हैं, और कैरी करने के इंटेंशन है, इसके मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि आप क्या करोगे, अपने जो एसेट है आप उनको क्लासिफाई करोगे। आरएसएन में आप जो करंट ईयर में बेनिफिट मिल जाता है उसको एक्सपेंस मान लोगे, जो फ्यूचर में आपको बेनिफिट मिलेगा उसको एसेट मानोगे। अरे अगर कंपनी बंद करने के इंटेंशन से होती तो एसेट तो होते ही नहीं। अरे गाइस समझ में आ रहा है क्या ये कितना इंपॉर्टेंट है? क्योंकि कंपनी फ्यूचर देख रही है, कंपनी अज्यूम कर रही है हम फ्यूचर में चलेंगे, हमारा कोई इंटेंशन नहीं है, इसलिए तो कंपनी क्या दिखा रही है, एसेट दिखा रही है कि भाई भविष्य में फायदा दिखेगा। क्लियर है बेटा फंडा? अरे आपने किताबें खरीदी यार, आपने बुक खरीदी और वो नाइन्थ और टेंथ, लेट्स से आपने कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट की एक ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन ली दो साल की, आपने कहा यार यहीं से नाइन्थ पढ़ेंगे यहीं से टेंथ पढ़ेंगे, शुरू के दो लेक्चर तो बड़े अच्छे और बाद में ना तो लेक्चर भेजे ना कोई रिस्पॉन्स दे। तो मेरे प्यारे बच्चों आप क्या टेंथ क्लास कंटिन्यू करोगे? नहीं। इसका मतलब आपका इंटेंशन क्या है, अब उससे नहीं पढ़ोगे। तो आपने जो टेंथ क्लास के लिए फीस दे दी है, क्या आप उसको अपना एसेट मान सकते हो? क्या आप ये कह सकते हो कि आपको टेंथ में कोई बेनिफिट मिलेगा? अरे जब आप वहां पढ़ोगे ही नहीं तो आपको बेनिफिट कैसा? इसका मतलब उसको आप आज ही बुक्स में बुक कर लोगे कि आपने जो भी खर्चा किया वो करंट के लिए किया है, क्योंकि भविष्य तो है ही नहीं। सेम वैसा ही बिजनेस में होता है। अगर बिजनेस का इंटेंशन ये है कि हम बंद कर देंगे, बिजनेस का इंटेंशन ये है कि हम कैरी ही नहीं करेंगे, अरे मेरे प्यारे बच्चों जब वो कैरी ही नहीं करेंगे तो भैया क्या करना है फिर इन सब चीजों का, एसेट वैसेट कुछ फायदा तो मिलेगा नहीं, तो आज ही उन सारे के सारों को अपना एक्सपेंस बुक कर लेंगे। Is this clear to you? But ये सारी की सारी एसेट एक्सपेंस ये थियरी इसीलिए आती है क्योंकि एक कॉन्सेप्ट है जिसका नाम क्या है बेटा, डेप्रिसिएशन। आ रहा समझ क्या है बेटा, सॉरी डेप्रिसिएशन क्या, गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल। डेप्रिसिएशन आप कनेक्ट करने वाला था मैं जो आगे निकल गया पहले, तो मैंने कहा ये गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये स्टोरी ऑफ द एक्सपेंडिचर और बाकी सारे मेजर कॉन्सेप्ट इसी प्रिंसिपल की वजह से है। जैसे कि डेप्रिसिएशन, गाइज याद करो डेप्रिसिएशन पढ़ाया था मैंने आपको, क्या कहा था मैंने कहा आज आपके पास एक एसेट है जो मैंने नाम दे दिया था, ये एक फिक्स्ड एसेट है। क्या है मेरे प्यारे बच्चों, कौन सा एसेट है, एक फिक्स्ड एसेट है। तो मैंने कहा गाइज मैंने एक नाम दे दिया कि एक फिक्स्ड एसेट है, मतलब एक ऐसा एसेट जिसका मुझे बेनिफिट मिलेगा लॉन्ग टर्म तक। कब तक बेनिफिट मिलेगा? लॉन्ग टर्म तक। तो जब मैं ये कह रहा हूं कि मेरे को बेनिफिट मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों लॉन्ग टर्म तक, तो मैं कहता हूं ईयर वन में कुछ खर्चा बुक होगा, कुछ ईयर टू में होगा, कुछ ईयर थ्री में होगा, कुछ ईयर फोर में होगा। या एक बार एसेट का मैं नाम ही लिख देता हूं, लेट्स से मैंने एक एसी खरीदा, मैंने कहा मैंने जबरदस्त एसी खरीदा चालीस हजार रुपए का। अब नॉर्मली तो अपन ये कहते हैं कि भाई चार साल बेनिफिट होगा ना, तो मैं खर्चा भी कितने साल बुक करूंगा, चार साल में। अरे यस के नो, कितने साल में बुक करूंगा खर्चा, चार साल में। अरे फोर्टी थाउजेंड का खर्चा तो मैंने एक्सपेंडिचर तो आज किया, बट बेनिफिट कब मिलेगा, अगले चार साल। तो नॉर्मली मैं ये बोलूंगा कि एक्सपेंसेस मैं कब बुक करूंगा, अगले नेक्स्ट फोर ईयर में, in the name of depreciation. याद आ रहा है कॉन्सेप्ट किया था डिटेल में, नहीं भी आ रहा तो वापस यह मौका है कि वापस you can pick it up. Now listen to me very carefully. मैंने कहा मेरे प्यारे बच्चों, मैंने चालीस हजार का एक एसी खरीदा और वो एसी मुझे चार साल बेनिफिट देगा, तो मैं कहूंगा नॉर्मली हर एक साल कितने का बेनिफिट आ रहा है, टेन थाउजेंड, तो मेरा खर्चा कितना हो गया, टेन थाउजेंड। बट अगर मुझे एक बात बताओ, मेरा अगर पहले से इंटेंशन है कि भैया मैं तो बिजनेस पहले साल के बाद ही बंद कर दूंगा, मैं यहाँ कंटिन्यू ही नहीं करूंगा, इसका मतलब आपने जो एसी खरीदा है इसको आप एक ही साल में खर्चा बुक कर लोगे, that is in the year one. तो आपको समझ में आ रहा है what I am trying to say boss? Going concern कितना इंपॉर्टेंट है। जितने हमने कॉन्सेप्ट पढ़े हैं अभी तक वो सारे फेल हो जाएंगे अगर गोइंग कंसर्न ही नहीं, क्योंकि नॉर्मली हम यही मान के चलते हैं कि बिजनेस तो चलता रहेगा, इसलिए ही कॉन्सेप्ट ऑफ एसेट आया। आ रहा समझ में? बट अगर मैं कह रहा हूं बिजनेस ही बंद हो जाएगा तो कहीं का एसेट, भविष्य तो है ही नहीं, तो बेनिफिट कैसे मिलेगा? स्टोरी क्लियर है? तो गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल ये बताता है कि that business intention is to continue not to close. आ रहा समझ में? Not to close down the business. हमारा क्या है, कंटिन्यू करने का काम है। स्टोरी समझ में आ रही है? आपके लेवल तक, यहां तक आपसे यही पूछा जाएगा what do you mean by going concern principle. तो आप कहोगे going concern principle states that the business will continue for unforeseeable future, that is the business does not have the intention to close it down. अब आपसे वो पूछेंगे एग्जाम्पल दो, तो आप कहोगे डेप्रिसिएशन गोइंग कंसर्न की वजह से चार्ज होता है, classification of expenditure into asset and expense इसकी वजह से होता है। तो एग्जाम्पल और मटेरियल पूरा आ गया, मतलब अपने लेवल से भी आगे निकल गए अपन तो। ठीक है, फटाफट इसको कॉपी मारो, फिर अगला कॉन्सेप्ट करेंगे।
सो गाइज आपने कॉपी कर लिया होगा इसको आराम से पॉज करके, I have given you enough time. अब भैया अब जो आता है वो है एपी फोर्टीन, अपना आखिरी, दैट इज एपी फोर्टीन। क्या बोलता है ये? अकाउंटिंग प्रिंसिपल फोर्टीन क्या कहता है? ये बात करता है, और इसका नाम जो है पहले वो बता देता हूँ, फुल डिस्क्लोजर। क्या बोला बेटा प्रिंसिपल का नाम? Full disclosure principle. क्या कहता है ये full disclosure principle? Full disclosure principle ये कहता है दैट इज जब आप अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाओ, अब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाओ, क्या बोला मैंने? फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाओ, तो अब ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं अब मैं बता देता हूं आप, आपके लिए भी नया नया है ये शब्द। गाइज याद है मैंने वो समरी बताई, मैंने कहा था यार समराइजेशन होता है अकाउंट्स में, मतलब हम लोग अकाउंट्स में प्रॉफिट या लॉस निकालते हैं। तो मैंने कहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप ये समझो कि ऐसे स्टेटमेंट आ रहा समझ जिससे हम क्या निकालते हैं, एक तो प्रॉफिट और लॉस। तो मैंने कहा उसको हम बोलते हैं, यहाँ पे टेक्निकल वर्ड में आप मान लो, आगे चैप्टर आएगा जिसमें डिटेल में होगा, जब पूरा लास्ट के कोर्स में जब पहुंचेंगे, तो एक अकाउंट होता है जिसका नाम होता है ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट। कौन सा अकाउंट होता है बेटा? Trading and PNL. तो मैंने कहा ट्रेडिंग और पीएनएल जिससे हमें एक्चुअली प्रॉफिट मिलता है, जिससे हमें क्या मिलता है मेरे प्यारे बच्चों, जिससे हमें प्रॉफिट मिलता है, ये है क्या? ये ट्रेडिंग और पीएनएल क्या है? वी कैलकुलेट प्रॉफिट, ठीक है, we use it to calculate the profit, to calculate the profit. तो हम लोग इससे क्या करते हैं मेरे प्यारे बच्चों, इससे प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं। क्या कैलकुलेट करते हैं? प्रॉफिट। मैंने कहा वैसे का वैसा ही एक हमारा बैलेंस शीट भी है। क्या है मेरे प्यारे बच्चों? Balance sheet. ये बैलेंस शीट क्या करता है? मैंने कहा यार ये बैलेंस शीट बहुत ही इजी काम करता है। ये बैलेंस शीट ये काम करता है, ये हमें ये बताता है कि अपने पास एसेट्स कितने प्लस हमारे पास लाइबिलिटीज कितनी। क्या बोला मैंने? हमारे पास एसेट्स कितने हैं और हमारे पास लाइबिलिटी कितनी है। समझ में आ रहा है? मतलब हमारे कितनी पास संपत्ति है और कितनी हमारे ऊपर जिम्मेदारियां हैं। तो मैंने कहा ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं कि प्रॉफिट निकालना और बताना कि हमारे पास कितनी एसेट कितनी लाइबिलिटी है। तो कहने का मतलब ऐसा है, मैंने देखो छोटा सा ओवरव्यू दिया, आगे जब एंड आएगा तब मतलब इस पूरे लेवल का एंड आएगा, जब एंड में आप पढ़ोगे कि ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट कैसे बनते हैं, बट अभी मैंने आपको ओवरव्यू दे दिया है कि ये क्या होता है। आ रहा समझ? तो ये जो ट्रेडिंग पीएनएल बैलेंस शीट मतलब प्रॉफिट निकालना, और आप जब अपने एसेट लाइबिलिटी बता रहे हो तो ये प्रिंसिपल कहता है कि भैया आप यहाँ पे पूरा डिस्क्लोजर दोगे, फुल डिस्क्लोजर दोगे। डिस्क्लोज करना मतलब बताना। तो आपके आपके जो भी यूजर होंगे वो सारे के सारे क्या करेंगे मेरे प्यारे बच्चों, आपके जो सारे के सारे यूजर होंगे वो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स देखेंगे, देखेंगे यार ये कंपनी पैसा कमा भी रही है कि नहीं, कंपनी के पास एसेट है कि नहीं। तो कंपनी क्या करेगी, फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल, मतलब वो जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएगी तो एक फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल भी फॉलो करेगी, दैट इज ये सारी की सारी डिस्क्लोज करेंगी चीजें, disclose all the material items and the policies and principle followed while preparing them. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? अभी समझाते हैं बेटा, इंग्लिश है अभी समझ में आएगी, don't worry. While preparing, while preparing the financial statement. अभी समझ में आएगा यार बेटा, दो सेकंड लगेंगे, दो सेकंड लगेंगे, ठीक है। Disclose all the material items in the policies and principles followed while preparing the financial statement. कहने का मतलब ऐसा है कि जब अपन फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं, इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हमें ट्रेडिंग और पीएनएल और बैलेंस शीट बनाते हैं, जो हमारा प्रॉफिट या लॉस या हमारे पास कितना एसेट है कितनी लायबिलिटी वो बताते हैं। तो हम जब ये बनाते हैं तो हमें सारी चीजें डिस्क्लोज करनी पड़ती है कि हमारे पास क्या-क्या material items during the period हुए, प्लस हमने ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए हैं इनको बनाते वक्त कौन-कौन से प्रिंसिपल्स को हमने फॉलो किया है, हमने कौन-कौन सी पॉलिसीज को फॉलो किया है, वो सारी की सारी चीजें भी हमें बतानी है। ऐसा आप नहीं कर सकते कि आपको लगे यार ये चीज हम डिस्क्लोज करेंगे तो हमारे बिजनेस के अगेंस्ट हो जाएगी तो आप डिस्क्लोज ही ना करो, ना ना, ऐसा आप कर ही नहीं सकते। आपको फुल्ली डिस्क्लोज करना पड़ेगा। मतलब फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल कहता है you should disclose all the material items, you should disclose the policies, you should disclose the principle that you have followed while preparing the financial statement. Story समझ में आ रही है, दिमाग में सेट हो रही है? चलो बेटा इसको कॉपी मारो।
सो गाइस डन है, समझ में आ गया ये पूरा का पूरा। गाइस हम लोगों ने 14 Accounting Principles कर लिए। कितने Accounting Principles कर लिए? 14 Accounting Principles हम लोगों ने कर लिए। अब ध्यान से सुनना, अब एक इंपॉर्टेंट और छोटा सा पार्ट बता रहा हूं। इनमें से कुछ Accounting Principles fundamental accounting assumptions होते हैं। क्या बोला मैंने? फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस में आते हैं। आ रहा समझ में? मतलब फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस मतलब माना जाता है कि ये हर ऑर्गेनाइजेशन फॉलो करती है। सो, मैं अब यहाँ पे बताता हूँ फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस क्या होते हैं। सबसे पहले fundamental accounting assumption, okay, fundamental accounting assumptions क्या कहते हैं बेटा ये fundamental accounting assumption? Fundamental accounting assumptions कहते हैं माय डियर फ्रेंड्स, <clears throat> ये कहते हैं कि सबसे पहले अपन ये देखते हैं व्हाट ये होते क्या है, ठीक है। फंडामेंटल मतलब और अजम्पशन मतलब we will always assume, always assume these accounting principles are followed while preparing the financial statement. Story समझ में आ गई? मतलब फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस क्या हैं? मतलब हम ये अज्यूम करते हैं, आ रहा समझ में, हम ये अज्यूम करते हैं कि इन अकाउंटिंग अजम्पशंस को, इन अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को, इन अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स को ऑर्गेनाइजेशन ने फॉलो किया ही किया होगा। क्या बोला मैंने? ऑर्गेनाइजेशन ने इन फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस को फॉलो किया ही किया होगा, मैं ये अज्यूम करता हूं। आ रहा समझ में? अब ये तो अज्यूम करता हूं, इफ नॉट फॉलोड, क्या बोला? If not followed by the if not followed by the entity, proper disclosure should be given. क्या बोला अपन ने? Proper disclosure should be given. देखो मेरे प्यारे बच्चों, आपने यहां पे क्या कर लिया, हमने कहा कि अगर एंटिटी ने, क्या बोला मैंने, अगर मैंने कहा एंटिटी ने कोई पर्टिकुलर ये फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस को फॉलो नहीं किया है तो उसको प्रॉपरली डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। फंडामेंटल फुल डिस्क्लोजर के हिसाब से, फुल डिस्क्लोजर पढ़ा था ना, वहां डिस्क्लोज करना पड़ेगा। क्या डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि भैया हमने अकाउंट्स बनाते वक्त अपने ये फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन फॉलो नहीं किया है। आ रहा सुन में, ये बताना पड़ेगा। अब सबसे पहले विच प्रिंसिपल, क्या बोला मैंने, which principle, which principles are fundamental accounting assumptions और fundamental accounting assumptions और कॉन्सेप्ट्स। मतलब कौन इनमें से फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन की कैटेगरी में आएगा, पहले ये बताओ। तो हमने कहा ठीक है यार, कोई टेंशन नहीं। तुम्हें पता है जैसे तुम्हें घर पे पैसे मिलते हैं तो उसकी चेकिंग कौन करता है कि तुमने पैसे कहाँ खर्च किए, बताओ मुझे। उसकी जो पैस जो तुम्हें पैसा मिलता है उसकी चेकिंग कौन करता है, उसको वेरिफिकेशन कौन करता है, कौन वेरीफाई करता है कि भाई कैसा उल जलूल चीजों में तो खर्च नहीं कर दिया तुमने पैसा, कौन करता? मम्मी पापा। एक बात बताओ, हमारे देश में जो हमारा ये देशवासियों का, तुम्हारा मेरा, या जो जो बड़े इनकम वाले लोग हैं जो टैक्स देते हैं, या बाकी रिसोर्सेज से जो सरकार के पास पैसा आता है, सरकार उस पैसे को खर्च करती है, पर जांच भी तो होनी चाहिए, चेकिंग भी तो होनी चाहिए कि पैसा कहीं इधर उधर तो खर्च नहीं हो रहा है। तो उसके लिए मेरे प्यारे बच्चों एक ऑर्गेनाइजेशन, एक बॉडी है जिसका नाम है CAG, controller and auditor general. ठीक है, तो मैंने कहा अब अपना जो कोड है वही है CAG। क्या बोला मैंने? CAG, CAG, controller and auditor general. दो काम हो गए, एक तो याद करने की टेक्निक, दूसरा जीके भी तो बढ़ गई कि CAG नाम से कोई होता है और वो सरकार के खर्चों की जांच करता है। अब देखो इधर ये जो सी है इसका मतलब याद करो, कोई एक प्रिंसिपल याद आ रहा है क्या? एक कंसिस्टेंसी नाम से पढ़ा था मेरे प्यारे बच्चे, याद आ रहा है? कंसिस्टेंसी नाम से एक प्रिंसिपल पढ़ा था हमने। हमने कहा था जब आप एक अकाउंटिंग पीरियड से दूसरे अकाउंटिंग पीरियड पे जाओ, मतलब एक साल से दूसरे साल जब जाओ, तो कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या बोला? कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप अकाउंटिंग के जो पॉलिसीज हैं, प्रिंसिपल्स, उन सबको आप क्या कर रहे हो, हर साल चेंज कर रहे हो। ऐसा नहीं हो। आप अपनी अकाउंटिंग पॉलिसीज को लेके कंसिस्टेंट होने चाहिए। एक साल जिस तरीके से आपने किया, अगले साल भी आप उसी तरीके से करोगे, उसके अगले साल भी उसी तरीके से करोगे। तो याद आ रहा है कंसिस्टेंसी? तो कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल जो है वो एक फंडामेंटल अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट है। मतलब अगर ऑर्गेनाइजेशन ने एक साल से लेके दूसरे साल में जब वो गए और उन्होंने अगर कोई पॉलिसी में चेंज किया तो उनको डिस्क्लोज करना पड़ेगा, ताकि यूजर को पता पड़े कि भैया हमने लास्ट ईयर ये पॉलिसी फॉलो करी थी और इस साल ये करी है, और ये भी बताना पड़ेगा इसकी वजह से इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या इंपैक्ट आया, कोई मुनाफे पे, कोई नुकसान पे, वो सब डिस्क्लोज करना पड़ेगा। स्टोरी समझ में आ गई? सेकंड, ए से तो यार गेस कर ही सकते हो, बड़ा लंबा टाइम स्पेंड किया है, बहुत दिमाग में इसने तुम्हें तकलीफ दी है समझने में। नाम है अक्रूअल। अरे भैया अक्रूअल जो प्रिंसिपल है वो भी फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन है। अक्रूअल याद आ रहा है? अक्रूअल कहता है कि इस साल का हमारा खर्चा वो होगा जो हमने इनकर किया है, ना कि जो हमने पे किया है। वैसे ही अक्रूअल कहता है कि रेवेन्यू वो होगा जो इस साल हमने अर्न किया है, ना कि जो हमें इस साल मिला है। समझ में आ रहा है मैं क्या कह रहा हूं? अक्रूअल पे तो डिटेल्ड रिसर्च होनी चाहिए तुम्हारे पास। जी मतलब अभी अभी पढ़ा है मेरे प्यारे बच्चों। जी मतलब going concern. Sir going concern भी फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशन है, बिल्कुल। तो अगर एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका इंटेंशन है कि वो कंपनी अपनी बंद करने वाली है, एंटरप्राइज अपनी बंद करने वाली है, तो आप ये कहना चाहते हो, आप ये कहना चाहते हो कि हमें वो जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको हमें डिस्क्लोज करना पड़ेगा। मैंने कहा बिल्कुल डिस्क्लोज करना पड़ेगा माय डियर फ्रेंड, बिल्कुल डिस्क्लोज करना पड़ेगा कि हम गोइंग कंसर्न फॉलो नहीं कर रहे हैं, हमारा इंटेंशन है कि हम हमारे बिजनेस को बंद कर देंगे। आ रहा समझ में? क्लियर है बेटा फंडा? तो मैंने आपको फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस क्या होते हैं मैंने आपको वो डिटेल में बताया। मैंने आपको ये भी बताया कि फंडामेंटल Accounting Principles या कॉन्सेप्ट या अजम्पशंस कौन से हैं, वो नाम भी बता दिए मैंने सीएजी आपको। अब आप पहले तो ये वाला पार्ट कॉपी करो गई, पहले तो ये वाला पार्ट कॉपी करो।
सो, मेरे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हम लोगों ने अकाउंटिंग प्रिंसिपल 14 पूरे के पूरे खत्म कर लिए। हमने स्टार्टिंग याद होगी आपको, हमने सबसे पहले स्टार्ट किया था अकाउंटिंग प्रिंसिपल से। हमने कहा रूल्स और रेगुलेशंस तो होंगे, याद आ रहा है? अभी दिखाते हैं बेटा, याद आएगा बचपन जो अपना था, जो साथ में अपन ने निकाला। देखो बेटा कितने सारे प्रिंसिपल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के साथ हम लोगों ने कर लिए। याद आ रहा है? ये देखो सारा का सारा डेफिनेशन हमने पढ़ा था कि अकाउंटिंग प्रिंसिपल एक सेट ऑफ रूल्स है, ये क्यों होने चाहिए। मैंने फर्स्ट डे आपको पढ़ाया था कि आपको अकाउंटिंग सीखने की जरूरत क्यों है, जबकि आप हिसाब किताब तो बचपन से कर रहे हो। क्योंकि इसलिए सीखने की जरूरत है ताकि आपकी की हुई और किसी और की की हुई अकाउंटेंट दोनों सेम हो। दूसरा, तुम उसका किया हुआ समझ पाओ, तुम्हारा किया हुआ समझ पाए। तो ऐसा तो तभी होगा जब कोई सेट ऑफ रूल्स होंगे। अरे यस कि नो यार, सेट ऑफ रूल्स होंगे तभी होगा। तो अकाउंटिंग प्रिंसिपल क्या है? सेट ऑफ रूल्स कहाँ से बने? मैंने कहा दो चीज से, एक तो कॉन्सेप्ट है और एक को हम बोलते हैं कन्वेंशन। कॉन्सेप्ट वो जिसपे तो अकाउंटिंग बेस्ड है, वो तो शुरुआत से ही है। कन्वेंशन जो पहले नहीं थे, बट जैसे जैसे एंटरप्राइज यूज करने लगी प्रिंसिपल, उनको लगा यार ये प्रिंसिपल, ये रूल भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, ताकि क्या हो, हमारा और बेटर प्रेजेंटेशन हो पाए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। आ रहा समझ में? फिर हमने कहा यार अकाउंटिंग प्रिंसिपल देखते हैं। सबसे पहले कौन सा देखा हमने? देखा था मनी मेजरमेंट। क्या कहता है money measurement? In accountancy we record only those items which can be measured in terms of money. याद आ रहा होगा, मैंने बताया था रिलायबिलिटी, नहीं तो रिलायबिलिटी गायब हो जाएगी। मतलब क्वांटिटेटिव चीजें अकाउंट्स में रिकॉर्ड होती है, क्वालिटेटिव नहीं। फिर हमने पढ़ा था अकाउंटिंग पीरियड। अकाउंटिंग पीरियड क्या कहता है? अरे यार हम पूरे बिजनेस की लाइफ का एक साथ एनालिसिस करेंगे, एक साथ इंटरप्रिटेशन करेंगे, एक साथ समरी बनाएंगे, क्या कोई यूज होगा? नहीं। सालाना बनाओ ताकि हर साल आपको एक तो देखने में, एनालाइज करने में आसानी हो, प्लस जो उसका रिजल्ट आए, जो अच्छी बुरी चीज हो वो आप नेक्स्ट ईयर में या तो बढ़ा सको और बुरी चीज है तो उसको कम कर सको। ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया था entity principle, accounting entity principle, business और ओनर दोनों अलग अलग है, इसलिए अगर बिजनेस कुछ ओनर से लेता है, आ रहा समझ में, बिजनेस कुछ ओनर से लेता है, ओनर कुछ देता है बिजनेस को, तो मेरे प्यारे बच्चों बिजनेस कहता है ये मेरे लिए लाइबिलिटी है, क्योंकि ओनर अलग है और बिजनेस अलग है, तो बिजनेस ने अगर कुछ पैसा लिया तो उसको वापस देना पड़ेगा, तो अकाउंटिंग एंटिटी ये कहता है। उसके बाद मटीरियलिटी पढ़ाया था। मटीरियलिटी क्या कहता है मेरे प्यारे बच्चों? मटीरियलिटी प्रिंसिपल आपको बोलता है कि आप ये जितने भी अकाउंटिंग प्रिंसिपल आपको मैंने पढ़ाए वो सारे के सारे हर एक आइटम पे नहीं लगाना, आपको सिर्फ उन्हीं आइटम्स में लगाना है जो मटीरियल है, जो सिग्निफिकेंट है। सर कैसे पता पड़ेगा सिग्निफिकेंट? अमाउंट देखो, क्या देखो अमाउंट। आप बड़ा अमाउंट अगर स्पेंड कर रहे हो तो भैया सिग्निफिकेंट है, आप छोटा अमाउंट स्पेंड कर रहे हो बट वो इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है, क्या बोला, नेचर बहुत इंपॉर्टेंट है उसका, तो इसलिए क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, उसको भी डिस्क्लोज करोगे। ठीक है, पूरे एग्जाम्पल के साथ समझाया था, देखो बेटा। उसके बाद मैचिंग पढ़ाया था। मैचिंग में मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था मैचिंग का मतलब ये नहीं होता कि रेवेन्यू और एक्सपेंस दोनों बराबर होने चाहिए, हंड्रेड और हंड्रेड नहीं। हमने कहा था कि मैचिंग एक ऐसा प्रिंसिपल है जो कहता है अगर आप रेवेन्यू ए ईयर वन में लिख रहे हो तो उस रेवेन्यू को अर्न करने के लिए आपने जो भी खर्चा किया वो भी आप क्या लिखोगे, उसी साल में लिखोगे। मिसमैच नहीं होना चाहिए कि रेवेन्यू तो एक साल आ रहा है और उसको अर्न करने के लिए जो कॉस्ट इनकर हुई वो क्या आ रही है बेटा, दूसरे साल आ रही है। स्टोरी क्लियर है। अक्रूअल प्रिंसिपल बताने की जरूरत नहीं, अभी अभी बताया। अक्रूअल क्या कहता है? अरे अक्रूअल क्या कहता है? अक्रूअल ये कहता है कि भैया हमारा जो खर्चा हम वो बुक करेंगे जो इस साल इनकर किया, पेमेंट से हमें कोई मतलब नहीं है, जो पे किया वो ठीक है, बट हमारा जो इस साल का पूरा खर्चा है, चाहे पे हुआ चाहे पे नहीं हुआ, जो इस साल का खर्चा है it has to be booked in the current year. Same with respect to revenue, whatever revenue you have earned for the current year should be recorded in the current year irrespective of the fact वो मिला या नहीं मिला। सवाल किए थे। फिर मैंने चार टर्म्स भी पढ़ाए थे। कौन से मेरे प्यारे बच्चों चार टर्म्स पढ़ाए थे मैंने? मैंने चार टर्म्स आपको पढ़ाए थे। नंबर वन मैंने आपको पढ़ाया था, याद आ रहा है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, प्रीपेड एक्सपेंस दूसरा, तीसरा अक्रूड इनकम, चौथा अनअर्न्ड इनकम। चारों को डिटेल में डिस्कस किया था आपके साथ। अब आता है कंसिस्टेंसी। अभी अभी रिवाइज हुआ था कि हमें भैया कंसिस्टेंट अकाउंटिंग पॉलिसी फॉलो करनी है एक साल से दूसरे साल। फिर कुछ बच्चों के सवाल आए थे वो लिए, फिर हमने क्वेश्चंस किए थे, फिर हमने क्या किए थे, क्वेश्चंस किए थे, अक्रूअल और कैश बेसिस में डिफरेंस देखा था। फिर हम आए एक ऐसे प्रिंसिपल पे जिसका नाम था revenue recognition. Revenue recognition principle ये बताता है कि आप किसी चीज को अपना रेवेन्यू कब मानोगे, मतलब कब आपके पास राइट, कब आप किसी चीज को मान लोगे कि यार ये हमारा रेवेन्यू है। क्योंकि याद करो अक्रूअल बेसिस क्या कहता है, अक्रूअल बेसिस कहता है जब तुम्हारे पास राइट आ जाए कि तुम पैसा ले सकते हो, तुम उसको क्या मान लोगे, अपना रेवेन्यू। तो सेम प्रिंसिपल में ही आ जाएगा।
आप किसी भी चीज को अपना रेवेन्यू तभी मानोगे जब आपके पास एक राइट होगी कि आप सामने वाले से पैसा मांग सकते हो। तो जब आप सामने वाले से पैसा मांग सकते हो, आपके पास राइट आ गया, तो आप उसको अपना रेवेन्यू ट्रीट करो। एग्जाम्पल दिया था, तुम पिज्जा सेंटर पे कोई आदमी आया, प्राइस पूछी, टाइप ऑफ पिज्जा पूछे, रेवेन्यू मानोगे नहीं। जैसे उसने पिज्जा खाया तुम्हारे पास राइट आ गई कि अब तुम उससे पैसा मांग सकते हो, तो उस टाइम आप रेवेन्यू उसको रिकग्नाइज कर लोगे। उसके बाद वेरीफाइबल, हमने कहा यार हम अकाउंट्स में वही चीज रिकॉर्ड करते हैं जिसको हम वेरीफाई कर सकें। कॉस्ट प्रिंसिपल ये कहता है कि भैया मार्केट वैल्यू से तुम्हें कोई मतलब नहीं है, तुम कॉस्ट पे रिकॉर्ड करोगे। किस पे रिकॉर्ड करोगे? कॉस्ट पे रिकॉर्ड करोगे। फिर मैंने आपको क्या बताया था बेटा, फिर मैंने आपको बताया था कौन सा प्रिंसिपल था इसके बाद, इसके बाद था डुअल एस्पेक्ट। मैंने क्या कहा, डुअल एस्पेक्ट क्या कहता है, हर एक ट्रांजैक्शन के दो इफेक्ट होते हैं साइंटिफिकली। मैंने आपको कुछ ट्रांजैक्शन लिख के भी बताए थे कि वो दो इफेक्ट कैसे कैसे होते हैं और क्या क्या होते हैं और दो ही क्यों होते हैं। मैंने ये भी कहा था ये जो डुअल एस्पेक्ट है, ये जो अगला चैप्टर आपका अकाउंटिंग इक्वेशन होगा उसमें आपके बहुत काम आएगा। जो अकाउंटिंग इक्वेशन करके चैप्टर है उसमें डुअल एस्पेक्ट बहुत डिटेल में है। अब उसके बाद बेटा प्रूडेंस कॉन्सेप्ट या कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट। प्रूडेंस कॉन्सेप्ट या कंजर्वेटिज्म भी ये कहता है कि आप प्रॉफिट कैलकुलेट करते वक्त या आप अकाउंटिंग करते वक्त कभी भी अपने प्रॉफिट को एस्टिमेट नहीं करोगे और हमेशा अपने लॉसेस को क्या करोगे, एस्टिमेट करोगे। इसी वजह से जो माल हम बेचने के लिए रखते हैं हमारे पास, उसको हम या तो कॉस्ट या मार्केट वैल्यू दोनों में से जो कम है उस पर वैल्यू करते हैं। कॉन्सेप्ट कौन सा है पीछे, प्रूडेंस कॉन्सेप्ट है। क्लियर है। उसके बाद हम जब आज पढ़ने लगे तो हमने पढ़ा गोइंग कंसर्न प्रिंसिपल। कौन सा? Going concern. गोइंग कंसर्न में हमने ये पढ़ा कि हमारा बिजनेस अनफोर्सेबल, मतलब जो आगे दिख ही नहीं रहा वहां तक कंटिन्यू होगा, मतलब हमारा इंटेंशन नहीं है बंद करने का। यही प्रिंसिपल है जिसकी वजह से हम expenditure, story of the expenditure आई। यही प्रिंसिपल है जिसकी वजह से डिप्रिसिएशन का कॉन्सेप्ट आपके लिए आया। उसके बाद मेरे प्यारे बच्चों क्या है, फुल डिस्क्लोजर। अकाउंट्स बनाते वक्त सारी मटेरियल आइटम डिस्क्लोज करने की जिम्मेदारी है तुम्हारी। क्या है, सारी की सारी मटेरियल आइटम डिस्क्लोज करने की जिम्मेदारी है तुम्हारी। आ रहा समझ में? क्लियर है? आपने जो भी अकाउंटिंग पॉलिसी प्रोसीजर फॉलो किए हैं वो भी डिस्क्लोज करोगे। फिर हमने लास्ट में आते आते हमने फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस पढ़े, जिसमें हमने कहा ये अजम्पशन, ये प्रिंसिपल माना जाएगा कि हमेशा फॉलो हुए हैं जब तक कि आपको कॉन्ट्ररी इंटेंट, मतलब आप अगर इनको फॉलो नहीं कर रहे हो तो आपको इसको डिस्क्लोज करना पड़ेगा और इंपैक्ट भी डिस्क्लोज करोगे। क्लियर कट है गाइस? पूरे के पूरे प्रिंसिपल का एक क्विक मैंने ओवरव्यू भी दे दिया, सारे प्रिंसिपल लिख लिए, एग्जाम्पल कर लिए। But guys let me tell you again, ये मैंने आपको पढ़ा दिया, आपके दिमाग में सेट हो जाएंगे, बट फिर भी इनको कंसिस्टेंटली रिवाइज करना पड़ेगा अपने को, अपने को इसको प्रैक्टिकल लाइफ में बार बार यूज करना पड़ेगा। मतलब कंफ्यूज योर ब्रेन, मतलब जितनी चीजों में आप लगा सकते हो उतनी चीजों में आप लगाओ, ताकि आपको क्या हो, एक बेटर रिजल्ट मिले, एक आपका दिमाग क्या हो बेटा डेवलप हो और आपका दिमाग क्या हो ग्रो। आज मैं जब आपको पढ़ाता हूँ गाइस, आपने कभी देखा है कि मैंने यार कोई किताब सामने रख रखी है और मैं रीड कर करके पढ़ा रहा हूँ? आपने कभी देखा है मैं कोई किताब में से डेफिनेशन लिख रहा हूँ? क्यों ऐसा क्यों नहीं कर रहा हूँ मैं? मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने जो अकाउंटेंसी पढ़ी है वो अकाउंटेंसी मेरे दिमाग में है।
आ रहा समझ में? आज बच्चा क्या होता है, जब पढ़ता है कोई भी क्वेरी भेज देता है मुझे, चाहे मेल हो चाहे मैसेंजर हो, अलग अलग जगह भेज देते हैं बच्चे। अब मैं जैसे ही बच्चे की क्वेरी आएगी वो तो एक यूनिक और स्पेसिफिक क्वेरी होगी। अब सोचो अगर मेरी भी नॉलेज सिर्फ बुकिश नॉलेज होगी कि किताब से पढ़ के और सिर्फ थियोरेटिकल एस्पेक्ट आएगा, तो आपको लगता है बच्चे की कोई ऐसी क्वेरी जो कि बुक में नहीं है, जो उसके दिमाग में चल रही है, उसका कभी आप आंसर दे पाओगे? सवाल ही नहीं उठता। तो गाइस सेम फंडा, जब आप अपनी लाइफ में प्रैक्टिकली इस नॉलेज को यूज करोगे तो आपका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट स्ट्रांग होना चाहिए, अदरवाइज हमेशा एक किताब की आपको जरूरत पड़ेगी। आपकी नॉलेज का प्रूफ देने के लिए हमेशा आपको डिग्री की जरूरत पड़ेगी कि यार मतलब आप क्वेश्चन मत करो, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, आप क्वेश्चन मत करो, मैं ये हूँ। आपको बार बार अपने सेवियर के लिए किसी को लेके आना पड़ेगा। बट अगर आप चाहते हो लाइफ में ये सब चीजें ना हो, एग्जाम में भी बाकी सबकी तरह आप टेंशन में ना रहो, तो आपको कॉन्सेप्चुअल एक बदलाव करना चाहिए अपने पढ़ने के तरीके में। And trust me, this is the way to change. Start thinking everything you know practically, try to link it with the situation, apply it in every sense. Confusion will come, but that is the best way to learn guys. ठीक है, मैंने आपके बिल्कुल टिप्स पे ला दिए बेटा सारे के सारे प्रिंसिपल, अब बस रिवाइज करने हैं। अगले लेक्चर में मिलते हैं कुछ अगली चीजों के साथ, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। Till then take care, bye bye.